हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का M.S. SSC NOTES में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको इन्फॉर्म करना चाहते हैं, अब हम UNACADEMY पे भी पढ़ाते हैं, तो आप सभी UNACADEMY का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिए। वहाँ पे जाके मोहित शुक्ला सर्च कर लेंगे तो आपको हमारे द्वारा दिए गए कोर्सेज की वीडियो, चाहे आप यूपी टेट, सी टेट या अन्य स्टेट जो भी एग्जाम की तैयारी करें, सभी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। तो दोस्तों, बात करते हैं आपकी 68,500 शिक्षक भर्ती की आज की कोर्ट अपडेट, यानी कि 27 अगस्त 2018 में आज जैसा कि चार केस की सुनवाई थी आपकी 30 और 33% कट ऑफ को लेकर, जिसमें कि एक बहुत ही बड़ा मोड़ ये सामने आया है कि कोर्ट ने अपर सचिव प्रभात कुमार से जवाब मांगा है कि आखिर कट ऑफ को क्यों कम किया गया था। तो चलिए पूरी न्यूज़ के बारे में हम जान लेते हैं। और दोस्तों, चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, आज जो केस लगा था दो जगह था, एक लखनऊ और इलाहाबाद में। तो पहले हम आपको लखनऊ की अपडेट ये दे देते हैं, जहां पे कट ऑफ के बारे में जो केस दायर किया गया था, इसमें कोर्ट ने मुख्य सचिव को तलब किया है, यानी उनसे जवाब मांगा है कि आखिर आपने कट ऑफ कम क्यों किया था। जब एक बार आपने 40 और 45% कट ऑफ को जारी किया था तो बाद में आप उन्हें उसे घटाकर 30 और 33% क्यों किया था, इसका आप हमें स्पष्ट जवाब दीजिए। और एक जो मांग थी याचिका में कि इस भर्ती पर, अ, स्टे दिया जाए, यानी इस भर्ती को रोक दिया जाए जब तक आगे जब तक नियुक्ति नहीं हो जाती तब तक के लिए। फिलहाल के लिए अभी कोर्ट ने इस पर एक स्पष्ट रूप से ये जवाब दिया है कि अभी किसी प्रकार की रुकावट नहीं है, फिलहाल के लिए सुनवाई जारी रहेगी। और अगली जो सुनवाई है अपर सचिव प्रभात कुमार के जवाब के बाद ही उनसे पहले जवाब मांगा जाएगा कि आखिर किस प्रकार से आपने किस आधार पर कट ऑफ को कम किया था और बाद में कम करने के बाद से फिर क्यों आपने 40 और 45 किया। तो फिलहाल इसी बात में जो है सब डिस्कशन होगा, पूरी बहस होगी और उसके बाद ही कुछ इसका विशेष निर्णय सामने आएगा। और बात करें आपकी इलाहाबाद कोर्ट अपडेट की, तो दोस्तों 68,500 शिक्षक भर्ती के कट ऑफ मामले में सुनवाई को इसमें अगली डेट मिल गई है, यानी अब 30 अगस्त को अगली सुनवाई की डेट लगी है। इस याचिका में स्टे की मांग कर रहे याचियों को तो राहत नहीं मिली, लेकिन इसमें जो है इन्हें अगली डेट मिली है कि अब जो अग-, इसके बाद की प्रक्रिया है उसको 30 अगस्त को सुना जाएगा, क्योंकि केस की संख्या अधिक थी जिस कारण से अधिक देर तक बहस नहीं हो पाई थी, तो इस वजह से इसकी अगली डेट को 30 अगस्त लगा दी गई है। और सरकारी वकील ने टाइम भी मांग लिया था, उन्हें इसमें कुछ और तथ्य को शामिल करने थे, जिस कारण से कोर्ट ने अगली डेट 30 तारीख को दे दी है। दोस्तों, जैसा कि आज ये कयास लगाए जा रहे थे कि शायद इस भर्ती पर कोई स्टे ऑर्डर आ सकता है, तो हम आपको एकदम स्पष्ट बता देते हैं कि अभी तक अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में किसी प्रकार का स्टे ऑर्डर नहीं जारी किया गया है और अभी जैसे भर्ती प्रक्रिया चल रही है वैसे ही चलेगी। और ये तो आगे जो 30 तारीख की सुनवाई है, आगे जो भी बहस होगी उसी के आधार पर भविष्य तय होगा कि इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन जो चयनित अभ्यर्थी हैं उन्हें 5 सितंबर को नियुक्ति पत्र मिलेगा या नहीं। तो ये थी दोस्तों आज की न्यूज़ अपडेट, कोर्ट अपडेट। तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर कर दें, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा जिससे कि कोई भी न्यूज़, कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।